हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं आमिर और आप देख रहे हैं TECHSAFT. मेरा काम है अपडेट देना आपको। hermes tool का एक अपडेट आया था और आज के वीडियो के अंदर हम बहुत सारे सवाल हैं जो कि मेरे पिछली वीडियो के अंदर पूछे गए थे लोगों से, और बहुत सारे सवाल ऐसे हैं जो मेरे जहन में थे कि इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा। बहुत लोगों के क्वेश्चन थे, तो इसके ऊपर एक वीडियो, पूरी वीडियो देखना, आपको समझ आ जाएगा आपको करना क्या है। ठीक है, अभी क्या हो रहा है कि हरमस ने एक अपडेट निकाला था, हरमस ई लाइट के नाम से एक टूल आया है मार्केट के अंदर, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ मैक के लिए, वो मैकबुक के लिए, विंडोज़ के लिए नहीं आया। ये मैकबुक है, मैकबुक के लिए है और विंडोज़ के लिए भी टूल नहीं आया, आएगा प्रोसेस सुन। तो अक्सर लोग मैसेज कर रहे हैं कि उसके लिए कब आएगा, मेरे को नहीं पता होता। तो जो ये वाला आया था वन पॉइंट वाला, तो ये काम नहीं कर रहा था, मैक के लिए आया हुआ था, लेकिन हमारे उसमें तो काम कर गया। इन्होंने फिर दोबारा अपडेट दिया कि भैया वो स्कैमर आ चुके हैं मार्केट के अंदर, उनसे बच के रहना। तो स्कैमर के इन्होंने दो बता दिए नाम, और ये आप पढ़ सकते हो क्या क्या लिखा हुआ है। ठीक है, तो ईजी है, आसान है, अभी काम कर रहा है, ऑर्डर लगा है दो चार, अगर होगा तो इंशाल्लाह आपको मैं बता दूंगा। ठीक है, फिर नया अपडेट निकाला वन पॉइंट वन, ये भी मैक के लिए है, तो जो लोगों का कनेक्ट नहीं हो रहा था, ये रहा ना फिफ्टीन सिक्सटीन इज़ कनेक्टेड. अब मसला ये आता है कि आमिर भाई हरमस इलाइट आ चुका है, यूज़ विंडोज़ के लिए नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ मैक के लिए होगा। लोस्ट मोड अभी नहीं हो रहा है। लोस्ट मोड क्या होता है, तो जब फ़ोन चोरी का हो जाता है या फिर किसी कस्टमर का फ़ोन चोरी हो गया तो उसने लोस्ट मोड पर लगा दिया सेट को, तो अक्सर लोग उसको <laughs> रिमूव करना चाहते हैं कि यार ये रिमूव हो जाए किस तरीके से। तो हरमस करता था पहले, बट अब नहीं करता है। तो फिलहाल के लिए जो अपडेट है, क्योंकि ये परमानेंट नहीं कर रहा है, ठीक है, तो हरमस पहले करता था लोस्ट मोड, बट अब नहीं करता है। तो अब की टेंशन मत करना, ना ही इस चीज़ से रिलेटेड किसी से सवाल करो, क्योंकि लोस्ट मोड अब नहीं होता है। ठीक है, BYPASS और परमानेंट क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ BYPASS होगा, परमानेंट नहीं होगा। परमानेंट पहले होता था, अब नहीं होता है। ठीक है, BYPASS मतलब नो रिसेट नो अपडेट वाला क्वेश्चन। और भी क्वेश्चन है इससे रिलेटेड। मॉडल की लिस्ट कौन कौन सी है, तो मॉडल लिस्ट इन्होंने बताई है। देखो मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, क्योंकि मेरे पास IPHONE 11 प्रो मैक्स है जिसके अंदर आईओएस वर्जन, इसने क्या करा है कि 15 और 16 के बीच में जो आईओएस वर्जन है सिर्फ उन्हीं को सपोर्ट कर रहा है। अगर 16.1.1 भी हो रहा है ना तब भी वो सपोर्ट नहीं कर रहा है। अगर ये 14 पॉइंट वर्जन भी आ रहा है ना तब भी सपोर्ट नहीं कर रहा। तो आप इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना, अगर आपके पास 15 और 16 के बीच में कोई मॉडल है तो वो सपोर्टेड है सिर्फ और सिर्फ BYPASS के लिए, ये बात याद रखना। ठीक है, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। ये इन्होंने अपडेट दिया था, ये मैंने पूरा पढ़ लिया था, इसमें जो समझ में आया मैं आपको समझाऊंगा। विंडोज़ और मैक के लिए टूल है, सिर्फ और सिर्फ विंडोज़ के लिए, अभी मैक के लिए टूल आया। अगर आपके पास मैकबुक नहीं है तो आप शेयरिंग वगैरह से चेक कर सकते हो, अपना ऑर्डर लगवा सकते हो, वो बंदा पोर्ट शेयरिंग से लेगा। प्रोसेस मैं बताता हूँ। मैकबुक आपके पास नहीं है तो वो बंदा आपके विंडोज़ से मैक, आप जिससे आप काम कराओगे पोर्ट शेयर करेगा अपने विंडोज़ मैकबुक के अंदर, फ्लेक्सी अब यूज़ हो जाएगा, इसमें यूज़ करके वो चेक कर लेगा, सपोर्टेड है तो वहाँ से ऑर्डर लग जाएगा इसका। ठीक है, और इन्होंने कहा है कि आपको जब ऑर्डर लगाएं तो आप मोबाइल को कनेक्ट करना पड़ेगा, आपको चेक करना पड़ेगा सपोर्ट है कि नहीं, अगर सपोर्ट है तभी ऑर्डर लगाएं उसका।
BYPASS होगा ओनली। एक क्वेश्चन आया था how to jailbreak iOS version 17। देखो जेल ब्रेक जो होता है ना वो छोटे मॉडल होते थे, अब बड़े मॉडल्स नहीं होते। जैसे कि IPHONE 5 से लेकर 10 तक के मॉडल जो होते हैं ना उनका iOS version last 15 तक है, तो वो सपोर्टेड है, जेल ब्रेक कर लेता था। इसके बाद 16 और 17 में जेल ब्रेक सपोर्टेड ही नहीं है, नहीं होता है। आप चाहो तो थ्री टूल के अंदर वो शो नहीं करेगा। पॉसिबल है कि थर्ड पार्टी ऐप यूज़ करके तो आप कर सकते हो, वरना इसके अलावा कुछ नहीं। अक्सर लोग ये बात समझते हैं कि जेल ब्रेक कर लिया तो ICLOUD Remove हो गया, ऐसा पॉसिबल नहीं होता। जेल ब्रेक एक प्रोसेस है जो कि करना आना चाहिए, अगर हो गया तो ठीक है, फिर हम आगे का जो टूल होता है वो BYPASS करता है। जेल ब्रेक बोले तो एक ऐसी चीज़ है कि आपने अगर सेट को जेल ब्रेक कर लिया तो कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो कि उसमें पॉसिबल है कि वो अनलॉक हो जाए। एग्जांपल के लिए अगर मैं एंड्रॉयड फ़ोन है मेरे वो एंड्रॉयड फ़ोन है मेरे पास, अगर मैं इसको रूट कर लेता हूँ तो मेरे पास प्रोसेस है कि मैं इसका कैलकुलेटर डिलीट कर सकता हूँ, जबकि कैलकुलेटर की जो ऐप है वो सिर्फ और सिर्फ डिसेबल हो सकती है, बट जेल ब्रेक के बाद वो अनइंस्टॉल भी हो सकती है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो सिस्टम से रिलेटेड है, इलीगल है, मतलब कि मना करती है कंपनी जो होती है ना वो मना करती है, क्योंकि वो जाहिर सी बात है भाई उस कंपनी का फ़ोन है और उसी कंपनी के साथ छेड़छाड़ करो तो वो मना करती है, बट करते हैं लोग अक्सर लोग। तो जेल ब्रेक का जो प्रोसेस है दो लोग तरीके से प्रोसेस होता है, या तो टूल होता है या फिर आप बूटेबल पेन ड्राइव बना के कर सक-, करते हो, तो वो डिपेंड करता है मॉडल के ऊपर। हम जो प्रोसेस करते हैं वो सिर्फ इसलिए करते हैं कि हमें ICLOUD BYPASS करना है, ये बात याद रखना। डिसेबल मोड सपोर्टेड है, बहुत सारे लोग मैसेज कर रहे हैं कि हमारे पास अगर टेन आर है डिसेबल है, डिसेबल वाले नहीं होंगे अभी, सिर्फ और सिर्फ हेलो स्क्रीन वाले होंगे, ठीक है। तो ten R I O S version seventeen not supported है। अब मेरे को एक चीज़ चेक करनी है, देखो IPHONE टेन आर अभी तो वो है ना, टेन आर से ऊपर ही वो होगा आपका, क्योंकि टेन से नीचे तो आप किसी भी यूज़ कर सकते हो। सेवनटीन वर्जन मतलब कि सेवनटीन वर्जन टेन आर के अंदर, अब ten R X, ten R max, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen मत हो तो फोर्टीन मॉडल तक रहा है, तो उसमें सेवनटीन वर्जन ही है। पॉसिबल है कि सेट अगर आपका डिसेबल मोड पर है तो फिर भूल जाओ, क्योंकि डिसेबल पर है तो लेटेस्ट वर्जन ही फ्लैश होगा। IPHONE का ये रूल है कि वो डाउनग्रेड फ्लैश नहीं करता है। बहुत लोग मैसेज करते हैं, तो हमेशा याद रखो IPHONE हमेशा फ्लैश होगा लेटेस्ट वर्जन पे, या फिर उसने जो थ्री टूल में दे रखा है, बट अब तो होता ही नहीं है। आप यहाँ से फाइल डाउनलोड कर सकते हो, बट वो अनसाइन हो चुकी है तो वो फ्लैशिंग ही नहीं लेगा, ठीक है। तो टेन आर से लेके फोर्टीन तक होगा। अगर डिसेबल है तो सेट गया, आप भूल जाओ अभी कुछ दिनों के लिए। अगर आपके पास फोर्टीन वर्जन, फिफ्टीन से सिक्सटीन के बीच में ये वर्जन है आपके पास कोई सा, तो आप सपोर्टेड है और आप BYPASS करवा सकते हो, ठीक है। तो ये अपडेट है आज की डेट में, और क्या क्या प्रोसेस है, only three step to success, start process, place order and bypass. और ये कर क्या रहे हैं मैं आपको समझाता हूँ, ये क्या कर रहे हैं। आई रिमूवल प्रो का ए पी आई यूज़ कर रहे हैं। आई रिमूवल प्रो एक टूल है जो कि पिछले तकरीबन दो महीने से IPHONE को BYPASS कर रहा है, जो बड़े मॉडल हैं, ऑर्डर लगाया जाता है और तकरीबन हफ्ता दस दिन के अंदर हो जाता है। आई ओ एस वर्जन अगर सपोर्टेड है तो और पॉसिबल है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये ए पी आई यूज़ कर रहे हैं। ए पी आई का मतलब है कि मेरा सॉफ्टवेयर है, आपको भी सॉफ्टवेयर चलाना है तो आपने अपना सॉफ्टवेयर चलाया और मेरा ए पी आई यूज़ कर लिया।
एग्जाम्पल के लिए एक तरह से लिंक है कि आप मेरा ही सर्वर आप यूज़ कर रहे हो, बस आपका नाम चल रहा है उसके अंदर, तो वो प्रोसेस होता है, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी, समझ में आई होगी बात। ओ टी अपडेट कर सकते हैं जब आप वो कर लेंगे। ये रहा विंडोज फोर्टीन प्रो मैक्स तक है, एक्स एस से लेके फोर्टीन प्रो मैक्स तक है। आई ओ एस वर्जन फिफ्टीन और सिक्सटीन सपोर्टेड है, जो इसके बीच में आएगा वो मॉडल सपोर्टेड है। ओ टी अपडेट भी आएगा, सारा सब कुछ काम करेगा, ए टू जेड जितने भी मॉडल जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं सब सॉल्व हो जाएगी आपकी। अगर आप ये सोचें कि मैं ये काम नहीं कर सकता तो ऐसा कुछ नहीं है, सब कुछ काम करेगा उसके अंदर, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। और कोई प्रॉब्लम हो, कुछ सवाल हो जो आपके जो रह गए हों, मेरे को लगता है कि ये चीज़ ज़्यादा थी, बहुत सारे लोग कन्फ्यूज़ थे, लॉस्ट मॉडल होगा कि नहीं होगा, BYPASS है या परमानेंट है, मॉडल की क्या क्या लिस्ट है, विंडोज़ का टूल आया कि नहीं आया, कैसे कर रहे हैं लोग, ये सिर्फ BYPASS कर रहे हैं। तो कुछ भी अगर आपके पास रिलेटेड क्वेश्चन है तो आप मेरे को मैसेज कर सकते हो। Thanks for watching.